नीतीश बाबू का सच्चा सिपाही होने के नाते उनके छवि पे किसी तरह का आंच न आए, मैंने स्वतः अपने रिजिग्नेशन की पेशकश की।
भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरे Nitish Kumar कैबिनेट के शिक्षा मंत्री Mewalal Choudhary का इस्तीफा देने के बाद पहला बयान सामने आया है। 19 नवंबर को खुद पर लगे आरोपों की वजह से Mewalal Choudhary ने शिक्षा मंत्री का पदभार ग्रहण करने के 2 घंटे के भीतर ही इस्तीफा दे दिया था। राज्यपाल ने उनका इस्तीफा स्वीकार भी कर लिया है। इस्तीफा देने के बाद Mewalal Choudhary ने कहा कि Nitish Kumar का सच्चा सिपाही होने के नाते उनकी छवि पर किसी तरह की आंच न आए, इसलिए मैंने खुद इस्तीफे की पेशकश की।
नीतीश बाबू का सच्चा सिपाही होने के नाते उनके छवि पे किसी तरह का आंच न आए, मैंने स्वतः अपने रिजिग्नेशन की पेशकश की आदरणीय नीतीश बाबू को। मैंने कहा सर, जब तक हम पाक साफ न हो जाएं, हम सर नहीं चाहेंगे कि आपके छवि पे कोई दाग आए, क्योंकि हम JD(U) के और नीतीश बाबू के सच्चे सिपाही।
इस विवाद के बाद अब मेवालाल की जगह अशोक चौधरी को शिक्षा विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। 2015 में बनी महागठबंधन की सरकार में भी अशोक चौधरी शिक्षा मंत्री रह चुके हैं। मेवालाल के विवाद की बात करें तो 2017 में Mewalal Choudhary पर भागलपुर के सबौर कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति रहते हुए नौकरी में भारी घपलेबाजी करने का आरोप है। उनके ऊपर आरोप है कि कुलपति रहते हुए उन्होंने 161 असिस्टेंट प्रोफेसर की गलत तरीके से बहाली की। इस मामले को लेकर उनके ऊपर प्राथमिकी भी दर्ज है। तत्कालीन Bihar के राज्यपाल रामनाथ कोविंद ने उस वक्त Mewalal Choudhary के खिलाफ जांच के आदेश दिए थे। जांच में Mewalal Choudhary के खिलाफ लगे आरोपों को सही पाया गया था। उन पर सबौर कृषि विश्वविद्यालय के भवन निर्माण में भी घपलेबाजी का आरोप है। आपको बता दें कि सबसे पहले Bihar tak ने ही Bihar के शिक्षा मंत्री की जिम्मेदारी संभालने जा रहे Mewalal Choudhary से एक के बाद एक तीखे और सीधे सवाल पूछे थे।
सुविधा जितने लोगों को हो मिले, और उसी बात को लेके हम लोग आगे चल रहे हैं।
कुछ साल पहले सबौर विश्वविद्यालय का एक मामला सामने आया था, आपके ऊपर अनियमितता के आरोप लगे थे असिस्टेंट प्रोफेसर्स की भर्ती को लेकर।
नहीं, इस पर
आप पर एफआईआर हुई थी, आपको पार्टी से निलंबित भी किया गया था।
I think ये सब कोई औचित्य यहाँ पे नहीं है। धन्यवाद।
मुख्यमंत्री करप्शन फ्री होने की बात करते हैं तो, लेकिन आपके ऊपर इतने अगर गंभीर आरोप लगे थे।
बिल्कुल, वो उस पर कोई वो कुछ नहीं है, ये सब बातें कुछ नहीं है।
नहीं, लेकिन जो जांच रिपोर्ट थी उसमें आपने खुद माना था कि आपने कई तरीके की चीज़ें मैनिपुलेशन वगैरह में आप इन्वॉल्व थे।
चलिए, धन्यवाद। नहीं, कभी नहीं।
इस सब पे कुछ ऐसी बात ही नहीं है। जरा विकास के ऊपर बात करें ना आप, किस तरह की विकास हो राज्य में, डेवलपमेंट, चौतरफा डेवलपमेंट कैसे, उसके बारे में बात करें। कितनी अच्छी कनेक्टिविटी हो, कितना अच्छा इरिगेशन हो, कितनी अच्छी एग्रीकल्चर हो, कितना अच्छा शिक्षा हो। आज हम लोगों को एक विकसित राज्य बनाने की बात करना है।
उसके बाद मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी इस मामले को उठाना शुरू कर दिया। विपक्ष भी हमलावर हुआ। एक के बाद ट्वीट, आरोप प्रत्यारोप, सड़क प्रदर्शन, पुतला दहन और फिर इस्तीफा। लेकिन अब Mewalal Choudhary इस इस्तीफे को कुर्बानी का नाम दे रहे हैं, जो कहां तक सही है आप खुद समझ सकते हैं। Patna से उत्कर्ष सिंह की रिपोर्ट, Bihar tak.